नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 16 अप्रैल, मंगलवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा कि मेरे फैसले किसी को डराने के लिए नहीं है। उन्होंने कहा कि ram mandir उनके लिए राजनीतिक हथियार था, अब हुआ क्या? ram mandir बन गया, उनके हाथ से मुद्दा निकल गया। पीएम मोदी ने मीडिया को दिए एक इंटरव्यू में ये बात कही। इसे सोमवार को रिलीज किया गया। इंटरव्यू में ram mandir, डीएमके का सनातन विरोधी मुद्दा, यूक्रेन रूस जंग, इलेक्टोरल बॉन्ड और भारत के विकास का रोडमैप जैसे कई मुद्दों पर बात की गई। मुंबई में बॉलीवुड एक्टर सलमान खान के घर के बाहर हुई फायरिंग के मामले में जांच के लिए मुंबई एटीएस की टीम जयपुर पहुंची है। एटीएस मुंबई को शक है कि फायरिंग की प्लानिंग राजस्थान में की गई। इसे लेकर मुंबई एटीएस की चार सीनियर ऑफिसर की टीम ने सोमवार को सोडाला थाने में बंद लॉरेंस बिश्नोई गैंग के गुर्गे ऋतिक बॉक्सर से पूछताछ की है। फायरिंग करने वाले बदमाशों के बारे में जानकारी जुटाने के लिए मुंबई एटीएस की टीमें अलग-अलग राज्यों में पूछताछ कर रही हैं। पुलिस ने बताया कि ऋतिक बॉक्सर को एक व्यापारी को जान से मारने की धमकी के मामले में 11 अप्रैल को अजमेर हाई सिक्योरिटी जेल से प्रोडक्शन वारंट पर गिरफ्तार कर जयपुर लाए थे। सुरक्षा के लिहाज से उसे सोडाला थाने में रखा गया है। मुंबई एटीएस की टीम सलमान खान के घर पर फायरिंग के मामले की जांच कर रही है। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah का जयपुर की चारदीवारी में रोड शो हुआ। शाह का रोड शो सांगानेरी गेट से शुरू हुआ है। लगभग 1.8 किलोमीटर लंबा रोड शो एक घंटे तक चला। इस दौरान amit shah के साथ मुख्यमंत्री bhajanlalsharma, डेप्यूटी सीएम दिया कुमारी और जयपुर शहर लोकसभा सीट से bjp की प्रत्याशी मंजू शर्मा भी मौजूद रही। इसी जगह विधानसभा चुनावों में प्रधानमंत्री narendra modi ने भी रोड शो किया था। इससे पहले केंद्रीय गृह मंत्री के दौरे के लिए पूरे शहर को bjp के झंडों और पोस्टर से सजा दिया गया। साथ ही पुलिस ने शाह की सुरक्षा को लेकर बैरिकेडिंग की। अलवर में पूर्व सीएम ashok gehlot सोमवार को प्रियंका गांधी के साथ congress प्रत्याशी ललित यादव के रोड शो में पहुंचे। रोड शो से पहले गहलोत ने अलवर के मीडिया से बातचीत में कहा कि bjp महंगाई और बेरोजगारी जैसे अहम मुद्दों पर कुछ बोलती नहीं है। इलेक्टोरल बॉन्ड, ईडी व सीबीआई बड़े मुद्दे हैं, जनता सब समझ रही है। इस बार देश व प्रदेश में चौंकाने वाले परिणाम सामने आएंगे। गहलोत ने कहा कि महंगाई और बेरोजगारी पर bjp बोलती नहीं है, देश के मुद्दों पर बोलते नहीं है। bjp का घोषणा पत्र झूठ का पुलिंदा है। आनन फानन में घोषणा पत्र बनाया गया है। इनको congress से पहले घोषणा पत्र लेकर आना चाहिए था। देश में ईडी, सीबीआई और इलेक्टोरल बॉन्ड मुख्य मुद्दा बन गया है। इंदौर में पतंजलि के बिस्किट पैकेट में कम वजन निकलने का मामला सामने आया है। ग्राहक ने डी मार्ट से 800 ग्राम का पैकेट खरीदा था। शक होने पर जब वजन करवाया तो ये 746.70 ग्राम ही निकला। ग्राहक ने नापतौल विभाग में इसकी शिकायत की थी। तीन महीने चली सुनवाई के बाद विभाग ने 31 मार्च को फैसला सुनाया। इसमें पतंजलि और डी मार्ट समेत पैकेजिंग कंपनी पर एक लाख चालीस हजार रुपये का जुर्माना लगाया है। आदेश की कॉपी पक्षकारों को अब मिली है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार पतंजलि कंपनी और डी मार्ट की ओर से जुर्माना जमा कर दिया गया है। हालांकि फरियादी को अभी कोई हर्जाना नहीं मिला है। उसे सेवा में कमी का केस दर्ज करवाने के लिए उपभोक्ता फोरम में जाने की सलाह दी गई है।
अयोध्या से दिल्ली जाने वाली इंडिगो की फ्लाइट दिल्ली में मौसम खराब होने के कारण वहां लैंड नहीं कर पाई। इसके बाद इसे चंडीगढ़ डाइवर्ट किया गया। वहां जब फ्लाइट को लैंड कराया गया तो उस समय फ्लाइट में केवल दो मिनट का फ्यूल बचा था। घटना तेरह अप्रैल की है। ये शिकायत अपने सोशल मीडिया अकाउंट से दिल्ली पुलिस के डीसीपी क्राइम सतीश कुमार ने की है। वो भी इस फ्लाइट में यात्रा कर रहे थे। हालांकि चंडीगढ़ एयरपोर्ट के सीईओ राकेश सहाय ने ऐसी किसी घटना के होने से इनकार किया है। इस मामले में इंडिगो ने सफाई जारी की है। इसमें कहा गया है कि विमान के कैप्टन ने एसओपी का पूरी तरह पालन किया। ये बिल्कुल सुरक्षित प्रक्रिया है। अयोध्या में रामनवमी 17 अप्रैल पर रामलला के माथे पर सूर्य किरण बारह बजकर सोलह मिनट के करीब पाँच मिनट तक पड़ेगी। रामलला का दरबार श्रद्धालुओं के लिए 20 घंटे खुला रहेगा। मंगला आरती के बाद ब्रह्म मुहूर्त में साढ़े तीन बजे से रामलला के दर्शन शुरू होंगे। श्रद्धालुओं को रात 11 बजे तक मंदिर में प्रवेश कराया जाएगा। दर्शन के बीच रामलला का अभिषेक और श्रृंगार भी चलता रहेगा। इस दिन करीब 15 लाख श्रद्धालुओं के देश विदेश से अयोध्या पहुंचने का अनुमान है। भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और सांसद तेजस्वी सूर्या का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में वे एक मीटिंग हॉल से भागते हुए नजर आ रहे हैं। वहां मौजूद लोग गुस्से में दिखाई दे रहे हैं। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए भाजपा ने तेजस्वी को बेंगलुरु दक्षिण सीट से उम्मीदवार बनाया है। दरअसल वायरल वीडियो 13 अप्रैल का है। तेजस्वी का एक सार्वजनिक सभा में शामिल होने के लिए पहुंचे थे। सभा में सहकारी बैंक एसोसिएशन के नेता तेजस्वी सूर्या, बसवनगुड़ी विधायक रवि सुब्रमण्यम सहित अन्य लोग पहुंचे थे। इसी बीच कुछ लोगों ने तेजस्वी से सवाल जवाब करना शुरू कर दिया। ये वे लोग थे जो श्री गुरु राघवेंद्र सहकारी बैंक नियमितता से जुड़े करोड़ों रुपए के घोटाले के पीड़ित हैं। उन लोगों ने सवाल किया है कि उन्हें मिलने वाले भुगतान में देरी क्यों हो रही है। इसी दौरान सवाल करने वाले लोग गुस्से में आ गए। कोटा में राजनीति गरमाई हुई है। चुनावी प्रत्याशी एक दूसरे पर जुबानी हमला कर रहे हैं। हाल ही में प्रहलाद गुंजल के आक्रामक बयानबाजी के बाद अब भाजपा नेताओं ने प्रहलाद गुंजल पर जुबानी हमला बोला है। भाजपा नेता एवं कोटा सरस डेयरी चेयरमैन चैन सिंह राठौड़ ने congress प्रत्याशी प्रहलाद गुंजल द्वारा कोटा रेंज आईजी पर दिए भाजपा के एजेंट होने के बयान का खंडन करते हुए कहा है कि गुंजल चुनाव में बौखला गए हैं और उनको अपनी हार नजर आ रही है। दौसा लोकसभा के बस्सी विधानसभा क्षेत्र के खोरी गांव में सोमवार शाम सभा को भाजपा प्रत्याशी कन्हैया लाल मीणा के चुनाव प्रचार के लिए आयोजित सभा में संबोधित करने आए राज्य सरकार के कैबिनेट मंत्री किरोड़ी लाल मीणा कार्यकर्ताओं की कम संख्या को देखकर भड़क गए। डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा नाराज होकर मंच से नीचे उतर गए और बिना संबोधित किए ही लौट गए। उन्होंने भाजपा के बस्सी विधानसभा के पदाधिकारियों को भी लताड़ लगाई। जानकारी के अनुसार दौसा लोकसभा की बस्सी विधानसभा के खोरी गांव में सोमवार को डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा का भाजपा प्रत्याशी कन्हैया लाल मीणा के चुनाव प्रचार के लिए कार्यक्रम रखा गया।
भारतीय मौसम विभाग ने सोमवार को बताया कि इस बार जून से सितंबर तक मानसून सामान्य से बेहतर रहेगा। मौसम विभाग 104 से 110 फ़ीसदी के बीच बारिश से सामान्य से बेहतर मानता है। ये फ़सलों के लिए अच्छा संकेत है। मौसम विभाग ने बताया कि 2024 में 106 प्रतिशत यानी सतासी सेंटीमीटर बारिश हो सकती है। चार महीने के मानसून सीज़न के लिए लॉन्ग पीरियड एवरेज आठ सौ अड़सठ पॉइंट छह मिलीमीटर यानी छियासी पॉइंट छियासी सेंटीमीटर होता है, यानी मानसून सीज़न में कुल इतनी बारिश होनी चाहिए। राजस्थान में परिवहन विभाग की तमाम चेतावनी के बाद भी लोग अपने वाहनों पर हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट नहीं लगवा रहे हैं। परिवहन विभाग ने कई बार चेताया है कि समय पूरा होने पर कार्यवाही होगी। राजसमंद ज़िले में हज़ारों की संख्या में वाहनों पर हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट नहीं लगी हुई है। स्थिति यह है कि अभी भी अधिकतर वाहनों की नंबर प्लेट पर जाति तो कहीं पर समाज का नाम लिखवाया गया है अथवा पद का नाम अंकित है। वहीं परिवहन विभाग ने कह रखा है कि तीस जून के बाद जिन वाहनों पर हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट नहीं लगी हुई होगी, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उदयपुर में लोकतंत्र के उत्सव के साथ गाँव में प्रचार प्रसार की धमा चौकड़ी के बीच ग्रामीणों में मतदान को लेकर काफ़ी उत्साह है। गाँव में चबूतरों, चौपालों और चाय की थड़ियों पर सिर्फ़ चुनाव की चर्चा है, लेकिन इन सब के बीच गाँव में समस्याओं का भी अंबार है। ग्रामीण क्षेत्रों में लगाई चौपाल में अब तक कई समस्याएँ सामने आई हैं। रविवार को ये चौपाल वल्लभ नगर कस्बे में लगी। धौलपुर में सैपऊ के ऐतिहासिक महादेव मंदिर में रविवार को मुख्यमंत्री bhajanlal sharma ने जनसभा को संबोधित किया था। मुख्यमंत्री के संबोधन के दौरान स्थानीय लोकसभा को छोड़कर जाने लगे, जिसको लेकर congress के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने सोशल मीडिया पर तंज कसा है। डोटासरा ने सोशल मीडिया पर लिखते हुए कहा है कि भाजपा का जनता से भरोसा उठ गया है, सिर्फ़ चार महीने में ही पर्ची सरकार का ये हाल है। राजस्थान हाउसिंग बोर्ड की ओर से नौ शहरों में निकाली तीन हज़ार एक मकानों की स्कीम के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया रुक गई है। बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर पिछले कुछ दिनों से आई तकनीकी खराबी के कारण आवेदकों के रजिस्ट्रेशन तक नहीं हो रहे हैं। वहीं बोर्ड की तरफ़ से जो आमजन के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए हैं, उनमें इनकमिंग फैसिलिटी ही बंद पड़ी है। इधर बोर्ड प्रशासन ने उन योजनाओं के आवेदन की तारीख को एक महीने यानी पंद्रह मई तक बढ़ा दिया है, जिनमें कम आवेदन आए हैं। हाउसिंग बोर्ड अधिकारियों ने बताया कि तकनीकी खराबी के कारण आवेदकों के रजिस्टर्ड ईमेल पर वेरिफिकेशन के लिंक नहीं जा रहे हैं। इस कारण आवेदक फॉर्म भरने के आगे की प्रक्रिया नहीं कर पा रहे हैं। तो फ़िलहाल खास खबरों में इतना ही। ताज़ा खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।